हेलो मेरे दोस्तों, welcome to my YouTube channel JK sab online. इस वीडियो में हम देखेंगे आप कैसे घर बैठे हुए वोटर आईडी या election card जिसको बोलते हैं आप अप्लाई कर सकते हो। मैं आपको इस वीडियो में सिंपल स्टेप्स दिखाऊंगा, फुल प्रोसेस दिखाऊंगा, इसमें आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान है फॉर्म भरना। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो आपको कोई कन्फ्यूजन ना कोई सवाल रहेगा। मैं आपको उस तरीके से दिखाऊंगा। आप इस वीडियो को लास्ट तक जब देखोगे आपके मन में कोई डाउट ही नहीं रहेगा। अगर इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं इस चैनल पे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको भी लाइक कीजिएगा। शुक्रिया। चलिए हमें पहले मेन साइट पे जाना है। आप गूगल के बदले फायरफॉक्स यूज़ कीजिएगा क्योंकि वो अच्छा ही रहता है। फिर लिखना है nvsp, फिर यहाँ पे आना है नेट, यहाँ पे मेन साइट पे नेशनल वोटर सर्विस पे, फिर आपको राइट साइड पे लॉगिन का ऑप्शन है, उस पर करना है क्लिक। फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर यहाँ पे अगर आपके पास लॉगिन आईडी है तो आप यहाँ कर सकते हो। हम यहाँ पे करेंगे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक। उसके बाद यहाँ पे आपको डालना है मोबाइल नंबर, फिर कैप्चा, फिर करना है सेंड ओटीपी पे क्लिक। फिर यहाँ पे ओटीपी फिल करना है, फिर वेरीफाई ओटीपी पे करना है क्लिक। फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर यहाँ पे आपको आ, करना है I don't have EPIC number, क्योंकि आपको फ्रेश करना है अप्लाई। फिर यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम एंटर करना है, जो भी आपका नाम होगा। फिर यहाँ पे लास्ट नेम, लास्ट नेम के ऑप्शन में आ, फिर जब आप फर्स्ट लास्ट नेम एंटर करोगे, फिर उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी, ईमेल आईडी आप अच्छे से डालेंगे ठीक से, क्योंकि उसी पे फिर मेल आती है अगर कुछ करेक्शन वेरेक्शन हो होती है इसमें। तो उसके बाद आपको पासवर्ड बनाना है। तो पासवर्ड आप ऐसे बना सकते हो जैसे कि आपका नाम साहिल है, आप लिख लीजिएगा साहिल, पहला वर्ड पहला वर्ड कैपिटल, बाकी स्मॉल, फिर एट द रेट, फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ जैसे कि वन नाइन नाइन्टी नाइन, फिर कंफर्म जो ऊपर पासवर्ड बनाया वही नीचे भी लिखना है, कंफर्म करना है। फिर यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पे करना है क्लिक। उसके बाद दिखाया दिखाएगा आपको सक्सेसफुली आपने किया है रजिस्टर्ड। फिर आपको फिर से मेन साइट पे आना है। फिर आप देखिएगा यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है, यहाँ पे लॉगिन आप करोगे, अभी जो मोबाइल नंबर फिल किया है वहाँ पे वही यहाँ पे फिल करना है, और यहाँ पे पासवर्ड जो अभी बनाया है वही यहाँ पे करना है फिल। फिर कैप्चा यहाँ पे फिल करना है, फिर करना है लॉगिन पे यहाँ पे क्लिक। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर आप राइट साइड देखिए ब्लू में है फॉर्म्स, यहाँ पे इस पर करना है क्लिक। आपके सामने बहुत सारे फॉर्म्स दिखेंगे। यहाँ पे आपको यहाँ पे फॉर्म सिक्स पे क्लिक करना है, एप्लीकेंट फॉर न्यू वोटर्स। इस पर जब क्लिक करोगे आपके सामने फॉर्म सिक्स निकलेगा। आपको ये फिल करना है अच्छे से। पहले आपको यहाँ पे स्टेट सिलेक्ट करनी है, जो भी आपका स्टेट होगा। फिर यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट कीजिएगा सिलेक्ट। फिर यहाँ पे आपको पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी या असेंबली जिसको बोलते हैं वो करना है यहाँ पे सिलेक्ट। फिर यहाँ पे पर्सनल डिटेल आपको फिल करनी है। जब आप यहाँ पे फिल करोगे, यहाँ पे फर्स्ट नेम जो रीजनल लैंग्वेज है उसमें आएगा खुद, जैसे कि आपका होगा हिंदी या उर्दू, उसमें ऑटो ऑटोमेटिकली आएगा वो आ, उसका नाम रीजनल लैंग्वेज में भी यहाँ पे राइट साइड में। फिर यहाँ पे सर नेम, फिर यहाँ पे लिखना है name of relative of applicant. आप यहाँ पे फादर्स या मदर्स, फादर्स नेम लिख लीजिएगा या मदर्स नेम जो भी होगा आपका। चलिए हम फादर्स नेम यहाँ पे रखते हैं। फिर यहाँ पे टाइप ऑफ रिलेशन, उसके साथ कौन सा रिलेशन है जो अभी आपने लिखा रिलेटिव ऑफ एप्लीकेंट का। फिर यहाँ पे फादर फादर रख दीजिएगा। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी अगर आपके पास है वो यहाँ पे फिल कर सकते हो। फिर यहाँ पे आधार नंबर फिल करना है और यहाँ पे जेंडर, जो अभी आपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दिया रजिस्ट्रेशन का टाइम वही यहाँ पे भी डालना। फिर यहाँ पे करना है document upload, supporting document of date of birth, JPEG कर सकते हो, ये फाइव एम बी तक आप फ़ोटो भी उठा सकते हो फ़ोन से। फिर यहाँ पे आपको डी ओ बी सिलेक्ट करना है, ईयर सेलेक्ट मंथ और डे। फिर यहाँ पे आपको प्रूफ रखना है डी ओ बी। हम यहाँ पे रखते हैं आधार ही, क्योंकि हमारे पास तो आधार ही, आप आप कुछ भी रख सकते हो यहाँ पे जो भी होगा। फिर यहाँ पे ब्राउज़ और अपलोड करना है, हमने अपलोड किया है आधार, बहुत साइड करना है लेकिन अपलोड। फिर प्रेजेंट एड्रेस यहाँ पे आपको फिल करना है। फिर यहाँ पे हाउस नंबर आपको फिल करना है। अगर आपके पास कोई हाउस नंबर नहीं है यहाँ पे आप ज़ीरो भी एंटर कर सकते हो। फिर यहाँ पे आपको स्ट्रीट या मोहल्ला आपको लिखना है। जब आप यहाँ पे इंग्लिश में लिखोगे, यहाँ पे राइट साइड में रीजनल लैंग्वेज में वो ऑटोमेटिकली आएगा। फिर यहाँ पे टाउन विलेज आपको फिल करना है। फिर पोस्ट ऑफिस, फिर यहाँ पे आपको तहसील, जो भी आपका तहसील ऑफिस होगा वो यहाँ पे आपको एंटर करना है। फिर यहाँ पे पिन कोड, पिन कोड आप आधार कार्ड पे देख सकते हो, बैक साइड पे होता है। फिर डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे, और फिर यहाँ पे स्टेट जो आपने अभी ऊपर सिलेक्ट किया होगा। यहाँ पे आपको करना है अपलोड, अपलोड एड्रेस प्रूफ आपको यहाँ पे करना है, वो भी जे पी ई जी पाँच एम बी तक होनी चाहिए। यहाँ पे हम करेंगे आधार, आप कोई भी डॉक्यूमेंट कर सकते हो इनमें से। फिर यहाँ पे हमने ब्राउज़ फिर अपलोड किया है। फिर यहाँ पे आपको करना है फ़ोटोग्राफ अपलोड, फ़ोटोग्राफ होना चाहिए क्लियर, वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, जो भी आपका होगा, लेकिन वाइट होना चाहिए अच्छे से। और यहाँ पे फॉर्मेट जे पी ई जी जो फ़ोन से उठाएगा वो भी चलेगा इसमें। फिर अपलोड करना है यहाँ पे, फिर यहाँ पे ब्राउज़ का ऑप्शन है ऊपर, इस पर करना है क्लिक, फिर चूज़ करना है आपको फ़ोटो। फिर आप थोड़ा सा जूम आउट कीजिएगा, ये आएगा फिट। देखिए हम रखेंगे ऐसे, थोड़ा सा जूम आउट करेंगे इसको। फिर करना है गेट प्रीव्यू, फिर करना है, आप देखिएगा फ़ोटो ठीक आया। फिर करना है सेव। सेव पे जब क्लिक करोगे फिर यहाँ आपको यहाँ पे दिखा रहा है कैटेगरी ऑफ डिसेबिलिटी। अगर कोई डिसेबिलिटी है तो आप टिक कर सकते हो, अगर आप नहीं तो आप इसको ब्लैंक ही छोड़ दीजिएगा। फिर यहाँ पे आपको डिटेल भरनी है फैमिली मेम्बर की जिसके पास ऑलरेडी Election Card होगा या Voter ID card जिसको बोलते हैं हम, आप यहाँ पे डाल सकते हो। फादर मदर जो भी आपका होगा, यहाँ पे मेंबर उसका नाम, फैमिली मेम्बर का यहाँ पे नाम, फिर यहाँ पे उसका यहाँ पे रिलेशन आपको बताना है, फादर है मदर है जिसका भी होगा। फिर यहाँ पे उसका एपिक नंबर, एपिक नंबर वो कार्ड होता है Election Card पे जो नंबर होता है वही यहाँ पे Voter ID card पे डालना है। फिर डिक्लेरेशन पे यहाँ पे आपको भरना है टाउन या विलेज जो भी आपका होगा। उसके बाद यहाँ पे स्टेट आपको फिर से सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करने के बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे करना है आपको फिर से सिलेक्ट। उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे डेट डालना है। डेट आप वो डाल दीजिएगा जब से यहाँ यहाँ पे जब जब से आप रहते होंगे इस प्लेस पे, इस एड्रेस पे, वो डाल दीजिएगा ध्यान से। फिर यहाँ पे आपको प्लेस डालना है यहाँ पे जहाँ पे आप रहते हो। फिर यहाँ पे कैप्चा फिल करना है लास्ट में। यहाँ पे खुद ऑटोमेटिकली डेट आता है जब आप फॉर्म भरोगे। फिर यहाँ पे कैप्चा आपको फिल करना है। फिर आपको करना है राइट साइड पे प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक। या इस पे जब क्लिक करोगे आपके सामने सारा फॉर्म सिक्स निकलेगा। आप इसको चेक कीजिएगा ठीक से आपने ठीक से भरा है कि नहीं। अगर आपको कुछ गलती हो गई इसमें तो आप अभी भी इसको एडिट कर सकते हो। जब आप फाइनल सबमिट करोगे फिर नहीं कर सकते हो। यहाँ पे बैक का ऑप्शन है, आप कर सकते हो फिर इसे एडिट। चलिए हमारा ठीक है, हम करेंगे सबमिट पे क्लिक। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दिखा रहा है thank you for submitting form on N V S P, और इसके बाद यहाँ पे रेफरेंस नंबर दिखाएगा आपको। ये आपको सेव रख दीजिएगा, इसी पे आप ट्राई कर सकते हो ये सारा प्रोसेस। इसको आप हम कॉपी करेंगे, फिर आएंगे मेन साइड पे, फिर आप नीचे आना है ट्रैक स्टेटस पे, देखिए राइट साइड पे, इस पे करना है क्लिक। फिर यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करनी है।
चलिए हम करते हैं सिलेक्ट। फिर यहाँ पे वो रेफरेंस आईडी जो अभी आया है वो यहाँ पे पेस्ट करेंगे हम। फिर ट्रैक स्टेटस देखिए आपके सामने यहाँ दिखा रहा है सबमिटेड कब किया है आपने फॉर्म। फिर यहाँ पे बीएलओ आपको अपॉइंट होगा, फिर फील्ड वेरिफिकेशन, फिर उसके बाद एक्सेप्ट या रिजेक्ट होगा, ये एक्सेप्ट ही होगा। आ, फिर इसको तकरीबन 10-15 दिन लगते हैं एक्सेप्ट होने में, किसी किसी को बहुत टाइम भी लगता है, एक महीने के अंदर अंदर हो ही जाता है ये। आप इसको ट्रैक कीजिएगा। और अगर आपको वोटर आपके पास Voter ID card है, आप उसको डाउनलोड करना चाहते हो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में रखूँगा। अगर आपके पास Voter ID card है लेकिन उसके साथ आपको मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में रखूँगा। आप कैसे लिंक कर सकते हो वोटर आईडी के Voter ID card के साथ मोबाइल नंबर, फिर आप डाउनलोड कर सकते हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको कोई और सवाल है या कन्फ्यूजन रहा इसमें तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, आपको कमेंट में ही रिप्लाई करूँगा। आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा आपको अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।